दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल इंगले शानियत पर और आज की इस वीडियो में हम जो शॉर्ट स्टोरी डिसकस करने वाले हैं उसका टाइटिल है इसको लिखा गया था एक फ्रेंच आउधर जिनका नाम था गाई दी माउपसेंट कुछ नॉवल्स भी हैं और एक पोईटी कलेक्शन में पब्रिश कर आई थी जो आज हमने शॉर्ट स्टोरी पढ़नी है उसका टाइटल है जिसमें मिस्टर और मिस्स ओरियल के बारें बात की गई है जिसमें मिस्स ओरियल पैसे को बचाती है उसका महा तो कुछ अच्छे स जानती हैं वह हमेशा सोचते हैं कितना पैसा बचा लिया जाएक किस तरह से इसकी बचत की जाए तो इसी के बारे में पूरी श्टोरी है अगर इसके थीम की बात करें तो इसके थीम हो सकते हैं फियर लॉस इंडिपेंडेंस कांट्रोल अपीरिन्स और संटिसफाक्षन अ तो दोस्तों कहानी शुरू होती है ये कहानी है मैडम ओरियल नाम की एक सम्रिध महिला की जो की एक-एक पैसे का सही मूले जानती है वो अपने पैसों को बढ़ाने में विश्वास करती थी यहाँ तक कि वो अपने नौकरानियों को भी बहुत जादा पैसे नहीं देती थी और उनके जो पती है Mr. Warrior वो भी इनसे बहुत जादा परिशान है वो भी इनसे अपने प्रॉपर पॉकेट में निकालना बहुत है मुश्किल कादम समझते है इन लोग के कोई संताने नहीं थी फिर भी महिला अनावर्शक चीजों पर खर्श करने को तयार नहीं थी और जो उनके पती हैं वो एकसर उनके कंजूस सभाव होने के कारण होने वाली कठिनाईयों के बारे में उनसे शिकायत करते रहते थे Mr. Oriel जो हैं वो एक war office में head clerk के रूप में काम करते हैं उन्होंने अपने पत्नी के एक्षानुसार अपने पैसे बढ़ाने के लिए काम करना शुरू किया क्योंकि वो लोग समर्द परिवार से थे तो इनको काम करनी के उतनी आउशक्ता नहीं थी लेगन इनकी पत्नी का ये मानना था कि पैसे जितना ज़्यादा बढ़ा लिया जाए उतने ही अच्छे है पिछले दो वर्सों से वो एक फटे हुए छाते के साथ हमने कारा ले जा रहे थे एक अंब्रेला था जो कि फटा हुआ था तो उनके जो कलीक्स थे वो उनकी बहुत मजाक उड़ाते थे वो कहते थे कि आप तो इतने सम्रिद परिवार से हैं आप अच्छा कमाते भी हैं फिर विए फटे अंब्रेला लेके इसाथ आते हैं तो इस बात से उनको बहुत ज़्यदा बुरा लगता था उन्होंने अपनी पत्नी से कहा कि उनको एक अंब्रेला लेना है एक शाता लेना है तो उनकी पत्नी ने एक सस्ता सा आठ फ्रैंक्स खर्च करके एक शाता लिया उनको दे दिया अब जो उनके कलीक्स थे वो इस बात पर और उनकी मजाक उड़ाते थे कि अरे वा तुम तो फटे को चाता चेंज करके इतना सस्ता सा इतना गंदा सा दिखना आवा चाता लेकर के आये हो और आने वाले तीन महिने के भीतर ये चाता भी खराब हो गया अब जो Mr. Oriel है वो अपनी पत्नी से एक नया रेश्म से बना हुआ चाता खरीदने के लिए 20 फ्रैंक्स खर्च करने का रिक्वेस्ट करते हैं उनसे कहते हैं और फिर उन्होंने इस चाते को 18 फ्रैंक में खरीदा अब जो नया चाता है वो अच्छा दिखता था तो अब वो ऑफिस में उनके मजाक नहीं उड़ाय जाते थे जब Mr. Oriel स्राम को घर लोटे तो उनकी पत्नी ने चाते की जाश की उन्होंने चाते की बीच में गोल छेद देखा ये चेद सिगार के सीरे से जलाय गया था उसने ऐसा करने से या ऐसा करने के लिए ऐसा चाते के साथ हो जाने के लिए अपने पती को फटकार भी लगाई उन्होंने कहा कि तुम लापरवा हो तुम ध्यान नहीं दे सकते हो इतना नया चाता है अभी इतना महगा चाता है और अभी से फटने लगा और फिर इतना कहते हुए जो पुराना च्छाता था उसके रेसम के एक टुकड़े से च्छाते के छेद को ठीक कर दिया अगले दिन मिस्टर ओरियल फिर अपने ओफिस गए और महां से बलोटे तो मिस्स ओरियल ने च्छाता फिर से चक किया और वो जो कवर थे च्छाते के उसमें भी छोटे-छोटे छेद हो गए थे वे जलने के निसान थे च्छाता दिखने में बहुत गंदा लग रहा था वो बरबाद हो गया था तो उन्होंने अपने पती को फिर से डाटा उसको समझाने की कोशिश की कि ऐसा क्यों हो जा रहा है बार-बार तुम नया चाता लेकर के जाते हो फिर भी हमें सा ऐसा हो जा रहा है तो पती ने बताया कि शायद ओफिस में कोई इर्श्या के बदले की भावना से चाता जला दिया होगा ये बाते होती रही तभी उनके यहाँ पर एक गेस्ट आ गए भोजन पर यानि डिनर करने गेस्ट आये तो गेस्ट के सामने एमामला रखा गया अब जो मैडम ओरियल थी उन्होंने बहुत ही द्रड़ता से अपने बात को रखा कि ये चाते की कदर नहीं कर पा रहे अब तो मैं इनके लिए एक नौकर जैसा चाता खही दूँगी जिसा कि मैं अपने नौकर के देती हूँ वैसा चाता उसके पती ने ये कह करके मना कर दिया कि वो नौकर का चाता लेकर के कारयाले नहीं जाएगा तो जो guest हैं उन्होंने ये सुझाओ दिया कि उन्हें 8 फ्रैंक्स खर्च करके इसको repair कर लेना चाहिए मैडम ओरियल ने इंकार कर दिया तब फिर अतिरी ने ये बताया कि जले हुए च्छाते के लिए वो अपनी company भीमा से या जो अपनी भीमा company है उससे उनको मुहावजा प्राप्त करना चाहिए यानि कि जो बीमा उन्होंने कराई हुई थी अपनी बीमा company के लिए कि कोई भी अगर damage कहीं किसी चीज में हो जाता है तो वो उनको जो insurance हुआ होता है तो उसके कुछ पैसे मिलते हैं तो इनको इस चीज के लिए apply करना चाहिए तो Mrs. Oriel को तो ये चीज़े बहुत अच्छे लगी ये सुझाओ तो उन्हेंने ऐसा ही सोचा वो चाहती थी कि छाता ऐसा लगे कि उसकी मरमत नहीं की जा सके इसलिए उन्होंने छाते में खुद से एक बहुत बड़ा सा छेत कर दिया और उसमें जो रेसम के बचे हुए हिस्से थे उसको लपेट दिया अब वो अगनी बीमा कंपनी के लिए कार्याले के लिए रवाना हुई फिर वो दुरगटना विभाग में गई दुरगटना विभाग के जो प्रबंधक थे वो कुछ अधर कश्टमर्स के साथ बात करके बात करने वियस्त थे जो मैनेजर थे फिर मैनेजर को जला हुआ चाता दिखाया गया इसकी कीमत उसे 20 फ्रैंक्स पड़ी थी उन्होंने ऐसा उस मैनेजर को बताया जो बीमा कंपनी है जो जिससे इन्होंने बीमा पॉलिसी ली है वो जले हुए च्छाते के लिए उन्होंके कहा कि मैं ऐसे जले हुए च्छाते का कारोबार नहीं करता हूँ ना मैं च्छाते का कारोबार करता हूँ ना मैं इसके रिपेर करने के लिए कोई आपको कि नहीं मैंने बीमा कराई है इसलिए कोई डैमज ओ तो आप मुझे उसका भूगतान दे उसका पैसा मुझे वापस करें जिससे की मेरी जो भी चीज़ें हो सही सलामत रहे वरना मुझे बीमा कराने कि अब जरूरत थी दिसंबर में पिछली दिसंबर में उनके चीमनी में आग लग गई थी इसकी मरमत के लिए उन्हें 500 फ्रेंक्स खर्ज करने पड़े थे उनके पती ने कभी भी कमपनी के मुआवजा के लिए नहीं कहा तो जो मैनेजर हैं उसको बहुत सर्प्राइज हो यह चीज़ उसकी 500 फ्रेंक के लिए उन्हें मुआवजा नहीं लिया लेकिन ये 5-6 फ्रेंक के लिए मुआवजा की मांग कर रही है तो उन्हें बताया कि यह जो 18 फ्रेंक्स थे यानि जो 20 फ्रेंक्स को नोने चाता खरी दे थे लेकिन 18 के मिले थे वो उनके खुद के पर्स से निकले है इसलिए उनको इतना बुरा लग रहा है तो जो मैनेजर था उसको ऐसास हुआ कि लगता है कि बीना मुआवजा दिये बीना पैसा दिये यह महिला ऐसे जाने वाली नहीं है तो उन्हें यह बताने को आ कि ठीक है बताई यह दुरगटना ह जलाई जाती है तीन माचिस कितिलों से मुंबत्ती नहीं जल पाई तो उसने चौथी माचिस कितिली से मुंबत्ती जलाई और फिर वो बिस्तर पर चली गई अब कुछ 15 या 16 मिनिट के बाद जब उसे कुछ जलने की गंद आई तो आकर के देखी तो उसको मिला कि छाता जल माडम, मैडम ओरीलयनी मिसेज उरियल जो है उनको इनको इन्होंने बोक्तान करने के बात कई बोक्तान करने के लिए तयार हो गये उन्हें निर्देश दिया कि चाते को अच्छे रेसम से फिर रे से कवर करा लें और इस तरह से जो मैडम ओरील थी उन्होंने अपना भीमा अपने अंब्रेला के लिए प्राप्ट किया और यहां पर कहानी खत्म हो जाती है दोस्तों आशा करता हूं कि यह कहानी आपको अच्छे समझ में आई होगी अगर कोई भी इश्यू है कोई भी दिक्कत है कोई बस सेजेशन देना है आपको तो आप कॉमेंट बॉक्स में सेज आपने बादे